सिरिगर इसका सुनरन करके करूं सारदा मा का ध्यान मात सरस्वती बीड़ा धार्णी मेरे हेर्द विराजों मान बालमीक और तुलसिदास जी इस बालक को दे दो ग्यान पवन पुत्र अंजनी के लाला पहरे पर्याओ हनमान भूल चूक जो भी हो जाए करना चमा गुडी गुड मान चित्र कूट तुवधाम की महीमा लेक बे नाम करे गुड गान भारी सभाल लगे संतों की महीमा गुरुवर करे बखान सुनने वाले सुने द्यान से पूछन वाले पूछे द्यान सुनने वाले सुने द्यान से मिल जुल करके चले गुरू जनहर की बोलत जय जय कार चेलों को बतलाते गुरू जी चित्रे कूत महिमा का सार एमपी और यूपी के बीच में पावन बहे मंदा की निधार करवी से हे थस किलो मीटर मेला लगता पड़ाय पार सखना से पच्छतर किलो मीटर तरसन को आते नर नार तांगा रिक्सा मोटर गाड़ी सुक सुवधा है बेसुमार सुन्दर भवन बने रहने की भगतों के लिए सोच बिचार संतों के हे बने या खाड़े भजन कीरतन होय पार संतों के हे बने या खाड़े संसत्रा सो समय काल में पनार यासत के महराज राजा सवाह से बड़े प्रतापी सदा धर्म के करते काज उत्रा अधिकारी महराज अमान सिंह को पाधा ताज राज किसी माच चित्र कूट तक किसी समय लगती थी जाज पहले मंदिर कम थे यहां पर मंदा किनी में नहीं थे घाट मंदिर पावन घाट बनाए सोभा लगने लगी बिराट बड़ मठ पनवाया रहने को आली सान है जिसकी ठाट दानी धर्मी थे वो राजा बोले जाते थे समराट दानी धर्मी थे वो राजा समय अठारा सो सोला में इस्ता पिना भाई लो जान पन्ना राज की मोहर लगी है रा में पात्र पर है सिरिमान मठ में मंदिर बना सुहाना पेठे राम चन्र भगवान भक्तों के रहने के बोसते सुन्दर बनवाये इस्तान दिखता द्रस्त मंदा की निकट का क्या उपमा में करूँ बखान अब चलो रागा उप्याग घाट को वही चल करे करे इस नान सर्ता तीन मिली आया कर लेओ हमारा कहना मान दसरत जी का राम चन्र ने यही फिंड का पीना दान दसरत जी का राम चन्र ने बढ़ने कुटी सिरी रामे बना कर यही बिचाए ग्यारह साल भरत द्वाज की मान आग्या पस गए यही को सिल्या लाल गोदाबर के दर्सन करते बुपते सरका करके ख्याल कंद मूल फल खाकर अपना जीवन या पन किया नहाल अति सुन्दर लगते हैं परवत जिनकी सोभा बड़ी विसाल बन उपबन को देख देख के मन हो जाता है खोसियाल मन्दा किनी इश्णान करे से मिटते मन के सभी मलाल चेला गुरू चले हैं देखो और आगे का कर के ख्याल चेला गुरू चले हैं देखो और अंजेव ने इस मंदिर को सुनिये बन बाया है खास वाला जी भगवानी की प्रतिमा बैठाली रख कर बिसवास दो धर्मों में रहे एक ता वादसाह की थी ये आस चारो धर्में यहां आ करिके मन बांचित करते अरदास धर्सन करके प्वाला जी की बोज जाती है मन की प्यात तामे पात्रे मुबली राज का पता रहा हमको इतिहास विज़वारा मंदिर को चलिये प्रभु राम के बन कर दात चित्र कूट पाबन भूमी में जिनका कणकण में है बात चित्र कूट पाबन भूमी में कामादिगिर के धर्सन करने जेला फूले नहीं समाई बारे बारे गुरु दे उसे अपने हर एक जगह पूचते जाए कामादिगिरी छोटी से पहाडी गुरु बारे हाले रहे बतिलाए पाच किलो मीटर की परीधी देख देख मन लल चत जाए कामिन देवी के दर्सन से सारे काम सफल हो जाए चार द्वार है इस मंदिर के दूरई से देखो दिक लाए मुखार बिंदि के नाम से जाने रिसी मुनी जन गई बतिलाए भरत राम से यही मिले थे चरण चिन कब को दर्साए भरत राम से यही मिले थे इस परवसे लगी पहाडी पच्च में दिसाक चलिये और लच्च मन पहाडी के तेस को स्रोता सज्जन करिये गोर कठिन तपिश्या की लच्च मन ने इस परवस परप्ड़न को धार करी सुरक चारा में चंड की नित बन करके पहरेदार बरा बरस तपिश्या की नी तजी बीर ने नीद और नार इसी तपिश्या के प्रतापि से मेघेनात को डाला मार अब चलते हैं प्रमोत बन तो सियाराम बोलत जैकार आंगे आंगे चले गुरुजी पीछे चेला चल पगडार आंगे आंगे चले गुरुजी पदला समय काल भी पदला सुन्दर बन हो गए बिरान चित्र कूट की पाबन भूमी जहां राम का था इस्तान एक समय रीवा का राजा चित्र कूट आए धर ध्यान नजर पड़ी जब इस भूमी पर जिन उधार की ओलो जान दीन खिचादय है पर कोटा मंदिर बनवादय महान मंदिर अंदर यहान बिराजे लच्मी पती सिरी नारान यहां पर पुत्र दब्रक्ष लगा है जो देता सब को बरदान बाज़न नारी कर ले पूजा मिल जाए उसको संतान बाज़न नारी कर ले पूजा सिर सावन सावन ना दूजा चित्र पूट मैं कोई दिखाई चमपा चमेली जुही केद की बन मैं लगी रहो महकाई गेंडा लटक रहे डानों मैं और मोंग रा मन को लभाई जनक दुलारी इस बगिया में खूले तोड़ने कित दिने आगुगुग कर फूलों की लड़िया अपने तन को ले सजाए जहां इस प्टक सिला रखी है बन बिहार कर बैठल जाए रामसियासन बैठ सिला पर चित्र कूट का हाल सुना सुनती सिया मगन मन होकर प्रभू चरण में चित्र लगाए सुनती सिया मगन मन होकर जित्र कूट यति पाबन भूमी जाफर आत्री मुनी का धाम बड़े तपस भी थे बेग्यानी सदा हरी का लेते नाम धर में परायाल हुन की पत्नी पति सेवा करती निसका में आत्री मुनी की लगी समाधी भूक प्यास सब तजी तमाम दस बरसों तक नेन न खोले हरी हरी का करके आस खुली समाधी कह सती से मुझको लगी जोर से प्यास उठा कमंडल चली अनसुया जलकी करने लगी तलास उसी समय आकाल पड़ा था सती पती की करके प्रते ग्या कठिन तपिस्या लई है ठान देख तपिस्या मात सती की बारोण देव हो गए है रान चित्र कूट की पाबन भूमी परसन लागे मेघ महान सतीन सुया के तपवल से निकली मंदा के निहयान पेड़ों में हर याली छाई करब धना के बने बिधान सतीन जल से भरा कमंडल पास मुनी के पहुचियान प्यास बुझाई अपने पती की जिसने दिया अटल बरदान तीन लोग में सतीन तुमसी होगी कोई लीजिये मान तीन लोग में सतीन तुमसी दंडक बन में रहेन साचर खर दूसल बन पहरेदार रिसी और मुनियों पर पापीन करने लागे अत्याचार नास धर्म की करने लागे अधर्म का करते सनचार चित्र कूट जवरा में पधारे रिसीयों ने करी करुने पुकार दीन बंद दुख हरने सामी हुआ आपका है अवितार धर्म धोजा लहरा के प्रभूजी रोक देव यह नर संधार इडसीयों के मुख से सुन बाली मगर राम ने डाले मार खर दूसन थे सकती सॉली राम घाट से धच्छिण चलिये सतना राज मार्ग की और वाइस किलो मीटर चल करके गोदावरी का आता छोर दो विसाल गुफा परवत में देख जिसे मन हो जा चंग प्रक्ती की सुन दर्ता देखो जल से सीतल उठे तरंग गोदावरी के निर्मल चल से मन में नई नई उठे उमंग उपर इर सिमुनियों की मूरती देख जिसे हो गए हैं दंग देवतावां की देखो मूरत करते चलो इन्हें पर नाम भाव बंधन मुक्ती को पाने दसरत जी की है पुल देवी आई अबद पुरी से चान सियारा में लखन बन निकले उनके संग में पहुचियान कुल दीबक की रक्षा करने जिसने मन में लई है ठान चित्र कूट में आतेवी ने अपना बना लिया इस्तान पन देवी कहलाने लागी भक्तो सुनो लगा कर ध्यान सुन्दर छटा लगे मंदिर की रम जाता मन आनंद मान सीता के पद जिन हिपनी है देखो यहाँ चोबीस प्रकार रामिसिया उर्पन देवी की बोलो दिल से जय जय कार रामिसिया उर्पन देवी की तीन स साथ चड़ करके इसलिया हनुमान धारा गए आए गुरुबर अपने दोईचेलों को वहां की महिमा रहे सनाए लंका देन करी कपिवर ने अपनी पूछ में आगी लगाए पुझा पूछ सागर में अपनी रामा दल में पहुचे आए मगर अगन की तीब्र उसमा हनुमान तन रही चलाए सिरी राम से हाल सुनाया स्वामी कष्ट सहा नहीं जाए सुन कर हनुमान की वाली राम चंद्र बोली समझाए चित्र कूट को जाओ पवन सुते चराय अहाना देरे लगाँ चित्र कूट को जाओ पवन सुते हाँ हे स्राम ये अगन की जोले चला रही है मेरा सरीर अपने दात की सुन कर यार जीर क्रपा की जिये है रगवीर क्रपा राम की होजा जिस पर उसकी सब मिट जाती पीर हनुमान की पाहुं भुजा पर गिरने लगा अभीरल नीर अमरत मैसी तल है धारा बुजा दई है तन की द्रास चित्र कूट में पवन पुत्र के पूरी हो गई मन की आस चल की धारा दो खुंडों में गिरते रहती बारो मास जिसके दरसन मात्र से भगतो बुज जाती है मन की प्यास जिसके दरसन मात्र से भगतो पंच मुखी हनुमाने के दरसन करते पाप सभी मिट जाए अनुपन जहों की लगती बोकी जो ना देखे बोलल जाए पंच मुखी के दरसन करके सियार सोई देखन जाए सोसिनिया चढ़ना है बेटा है मत लीजे और जुटाए कंद मूल फल मात सियाने इसी जगह पर लिए पकाए परसक पतल राम लखन को सिया माई ने दिये खिलाए जो भी अहों से दरसन करता उसके काम सफल हो जाए धन को बेर भर देते घर में कभी न कोई खाली जाए धन को बेर भर देते घर में इंद्र पुत्र जायंत्र की कन्या देवा कना है जिसका नाम मन माफक बर पाने देखो बैठी चित्र कूट के दा मुझको पती चाहिए बेसा जैसे अबद पुरी के राम करे दिवांग नकठिन तपिश्या काम क्रोध की जौला थाम जनक सुता के पती है रगवर केसे इन्हें मिलेंगे राम और किसी की करे नयासा राम रट रही आठो याम कैसे मनुरत होंगे पूरे देवता देख गए घविया हट लई ठान जय अंतिकन्या बात किसी की माने ना हट लई ठान जय अंतिकन्या त्रेता में मर्यादा रखन को देने प्रणली ना हे ठान जनक सुता के सिवात हुस्तरी नारी मानू मात समान मगर सप्ष्या देख के इनकी मैं देता इनको बरदान द्वापर में जब जन्म हो मेरा पूरे होंगे तब आर्मान पातु देव द्यव की दुख तालन जन्मे सिरी केश्न भगवान गोकुल नंगरी जन्मी देव गना जिनके पिता बने ब्रस्भान राधा नाम रखा है सबने जिसकी मधुर लगे मुस्कान यहां जो मांगो सचे दिल से मन वांचित मिलता बरदान यहां जो मांगो सचे दिल से कोट तीर्थ की करने या तिरा जब हो जाओ तम तैयार नो कलो मीतर दूर है चलना उत्तर दिसा में चलते पहाण यहां की महिमा तुम्हे सुनाता सुनलो करके सुधे विचार कोट नाम के हुए रिशीवर करे तपिश्या या तन मार जिनको तपिश्या करते यहां पर बीदे बरसे दसे हजार जिनके तप बल से धरती में कुंड बना है बढाय पार जिसका चल सीतल अतिपावन रोगों को देता है मार दूर दूर से आत भक्ति गण कोट तीर्थ पावन दर्वार दूर दूर से आत भक्ति गण इस परवत माला पे बना है बाके से हद नाम के स्तान सुनते जाना सुना रही हूँ यहां के महिमा बड़ी महान केहते हैं यहां सिव केला सी रहते हैं संकर भगवान चित्र कूट के इस परवत परिख रिसी मुनी करते सिव ध्यान सिव मंदिर यहां पर भक्तोंने बनवाया है आली सान रिसी मुनियों को राम चंद्र ने दरसा ने दिये यही परियान रिसी मुनियों को सिव पूजान का राम पता ये बिधी बिधान पूजा बिधी बता के राम ने सिव त्रफ का दिया था ग्यान पूजा बिधी बता के राम ने भारत कूब का सुन लो बेटा तुन को रहा हूँ हाल पताई बादा राज महारगे से चलना राम चंद्र की लीला गाए के कई पुत्र भरत ने यह पर सब सीठ का चल ले आये राम चंद्र का राजित लग कर बापा से अबद पुरी ले जाए मगर राम ना गए अबध को चित्र कूट में बस गए आये कोत मनाया भरत लाली ने मगर राम नहीं मानत आये चाउदह बर्स हुए बनवासी किसी राज में हन ना जाये चित्र कूट से गए भरत जी आबद पुरी को गोधि लगा चित्र कूट से गए भरत जी भरत कूप में दूर दूर से आते हैं देखो नरिनार संक्रांती को भरता है मेला लगती भीडे पड़ी अपार अगरो बक्तों तिथी सत्मी और पड़ जाए अगर विवार भरत कूप में मारो डूब की सारे पाप होएंगे छार ए मंदिर है भरत लालक बोलत चलिये जय जय कार ए है राम जान की मंदिर महिमा जिन की अपरमकार छात्र साल राजाने यह कब करवाया है जागदार भक्तों ने भी मिलते यह पर बचा पुचा करवाया कार भक्तों ने भी मिलते यह पर काम अदिगिरी से बच्च में चलिये तीन किलो मीतर में है खास रामसिया की सयन खिस्तली बेटा सो नौमान बिसबास इसी सिला पर रामसिया जी करते थे देखो आराम एक धनों स की रहती थी दूरी दोनों करते थे बिसराम चिन अभी तक परिशिला में देखो तुम्हें रहे दिखिला दो परवत के मध्य में इस्थित सिरी रामसिया के ला जो भी दरसन करने आए उसके काम सफल हो जाए तुम भी दरसन कर लो बेटा राम चंद्र का ध्यान लगा तुम भी दरसन कर लो बेटा जित्र कूट से सतना मार्ग पर बेशट किलोमीटर है दूर गाओं मजगमा से जाना है पहुचना आस्रा में हमें जरूर पहले यहां रहते थे रावच्छस और करते थे अत्याचार रिसी मुनी जन करी तपिश्या देते उन्हें जान से मार रिसी सर्भंग ने करी तपिश्या और राम से करी पुकार जब आए प्रभुचित्र कूट को रिसी सर्भंग के पहुचे द्वार आदर सादर करी रिसी ने और पतलाई बात विचार कष्ट हरई आए आप हमारी प्रचीन काल की बात बताओ बेटा सुन लो ध्यान लगाई बेदबती नामक थी अपसराई जिसका रूप न पर न जा चित्र कूट की पाबन भूमी दरसन करने नित बोआ एक दिन इंद्र देव ने देखा उनके मन बो गई समाई दरसन करके गई अपसराई अपने भवन में पहुची जाई इंद्र देव गई इंद्र लोक को मगर नीद ना ने नन आए उठोठ बेठे चाई सेजों पर दिल की बात कही न जाए पड़े सवेरे चले इंद्र देव जित्र कूट में पहुची आए पड़े सवेरे चले इंद्र देवे इंद्र देव की इंद्र लोक में करवट बदल कटी थी रात आज अक्सरा से मिल करके करना चाहे रहे थे बात पहुची वेद बधी मंदाव किनी करने लागी है इस नाल उसी समय पर इंद्र देवी भी सुनिये वही पहुच गए आन देखे अक्सरा भाई है लज्जत और दुसाला लई है तान इंद्र देव को सीस जुखा कर उसने दिया मान समान देखा तरह गई खड़े इंद्र देवे मंद मंद भर के मुस्कान बोले इंद्र ये सुनिये देवी मुझे को पती लीजिये मान बोले इंद्र ये सुनिये देवी इंद्र निसाची के साथ मैं कर नहीं सकती मैं अन्याए इंद्र देवी जी छमा कीजिये मैं ना तुमसे करूं बिवाहे मेरा योबन रूप देख कर तुमने बड़ा लई है चाहे अरे बिवाहे करने की मुझे को सुन लो अभी नहीं परवाहे सुन कर बेद पती की पाणी इंद्र देवी कोधित भई आय उठाक जल मंदा की निजी का अच्से रखो देदै सराप तुझे खमंड हुआ योबन का जो कभी एक सरह ताना आय मेरी यही सरापे सुन ले रूप का रूप अभी हो जाए मेरी यही सरापे सुन ले मंदा विरी सिके जाओ आस्रम पूरी होगी मन की आस आस्रम में निर्गो धक नामक कुंड पना कहता इतिहास करो इशनान प्रती दिन उसमें मेरा मान लेओ बिस्वास अगर क्रपाउन की हो जाए पूरी होगी दिल की आस इंद्र देव की सुन के बाड़ी चली अब फिरा आस्रम और मंदा विरी सिके सुनो आस्रमे पहुच गई हो तैसे भोर मंदा विरी सिकरी प्रतिन मेरा नाथ करो कल्यान कुष्ट रोग से में ग्रिस्द हूँ मुझको दे दो जीवन दान कुष्ट रोग से में ग्रिस्द हूँ बेद बती उठ प्रात काल में जाए कुंड में करीशनान तोड़ पूल बगिया के सुन्दर आरपन कर शंकर भगवान सिवकी क्रपा भई जवे उस पर समय ने बदलाय अपना विधान फिर से सुन्दर पनी अप्षरा अंबर से आ गया विमान बेद बती गई इंद्रे लोक को बोलत शिव की जय जय कार मांडव अश्रम की एगा था मैंने आप से कही बिस्तार जो ही सिनान करे अहां यां कर उसके मिट जासा भी विकार शिव शंकर की दर्शन करके सारे पाप होएंगे छार शिव शंकर की दर्शन करके जित्र कूट से उतर दिसा को चलना है हमको सिरिमान पेत सिकलो मीतर की दूरी नादी ग्राम में पहुचो आन संकट मोचन अंजनिक लला जहां पर बेथे हैं हनुमान तुल सिदास जी प्रति दिन यहां पर आते थे लोग गहना मान सिरि हनुमान की करते थे पूजा देखो बना कर विधी विधान पूजन करके तुल सिदास जी अपने घर को कर प्रस्तान एक राट सपने में आ गई उनके सुनो सिरी हनुमान बोलन लागे तुल सिदास से सुनो पे प्रिबार ध्यान लगाए बोलन लागे तुल सिदास से जज़ए सिरी राट यमन नद्री के बसाद के नारे राजापूर तुलसी का गाम सिरी हनुमान की बनी है मढ़िया तुलसी कुटी बनी सोवधाम यहां बैठ कर तुलसी दास ने रामा याले लिख दई तवाम राम चन्र के हो गई दर्शन तुलसी दास के बन गई काम चित्र कूट संपूर यातिरा दर्शन दै तुमको करवा देखे सुने जो इस महिमा को उसके कार पूर हो जाँ जिसकी रही भाव ना जैसी उसको फल बैसा मिल जाए गुरुवारी के चरणों में चेला बैठ गए हैं सीस जुकाए गुरुवारी के चरणों में चेला